Good day to all of you. मैं आशा करता हूँ आपको कल जो पढ़ाया गया था, वह आप सभी को याद होगा। जैसे कि आप जानते हैं, हर क्लास के बाद रिवीजन होता है, इसलिए यह आपकी रिवीजन क्लास है। लेकिन उससे पहले कुछ प्रश्नों के बारे में वार्तालाप कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं फॉन्ट कलर और हाईलाइटिंग कलर में क्या अंतर होता है? फॉन्ट कलर का उपयोग आप किसी पैराग्राफ अथवा लाइन के टेक्स्ट के कलर को बदलना चाहते हैं और अगर आप उस लाइन अथवा पैराग्राफ के पीछे के कलर को बदलना चाहते हैं तो आप हाईलाइटिंग कलर का उपयोग करेंगे, क्योंकि हाईलाइटिंग कलर से सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट के पीछे का कलर बदल सकते हैं, ना कि टेक्स्ट का। क्या आप बता सकते हैं मेनू कौन से होते हैं और इनका उपयोग क्यों करते हैं? ओपन ऑफ़िस में file, edit, view, insert, format, table, tools, ये सभी मेनूज होते हैं। ये आपके फाइल में कोई भी कार्य करने में मदद करते हैं, जैसे कि फाइल को सेव करना, किसी भी फाइल में कुछ फाइंड करना और किसी भी प्रकार की फॉर्मेटिंग करना, क्योंकि मेनू बार के अंदर ये सभी ऑप्शन उपलब्ध होते हैं। ओपन ऑफ़िस में क्विक स्टार्ट विंडो कौन सी होती है? जिस विंडो में ओपन ऑफ़िस के सभी ऑप्शन जैसे कि text document, presentation, spreadsheet, drawing, database, इस विंडो को क्विक स्टार्ट विंडो कहते हैं। क्विक स्टार्ट विंडो को ओपन करने के लिए कौन सी शॉर्टकट कमांड का उपयोग होता है? क्विक स्टार्ट विंडो को ओपन करने के लिए आप रन बॉक्स के अंदर एस ऑफ़िस टाइप करके जब आप ओके करेंगे तो आपके सामने की विंडो आएगी, वह क्विक स्टार्ट विंडो होती है, जहां पर आप इसके सभी भाग देख सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं हाइपरलिंक का उपयोग क्यों करते हैं? हाइपरलिंक की मदद से आप पेज पर लिंक बना सकते हैं। आप हाइपरलिंक की मदद से एक से ज़्यादा फाइल को एक लिंक के द्वारा अटैच कर सकते हैं। अपने कंप्यूटर को ऑन करें और बताए गए तरीकों में से किसी तरीके से फाइल को ओपन करें। आइए आज की क्लास शुरू करते हैं। सबसे पहले दिए गए पैराग्राफ को टाइप करें। क्या आपने पैराग्राफ को टाइप कर लिया है? इस पर कोई सी भी फॉर्मेटिंग कर लें। आइए अब स्टैंडर्ड टूल बार के सभी ऑप्शन का एक एक करके अभ्यास करते हैं। सबसे पहले आप सभी अपने स्टैंडर्ड टूल बार से save, export as PDF, new, open के विकल्प को हाइड करके दिखाएं। अगर इस सभी ऑप्शन को हाइड करने में कोई समस्या होती है तो आप वीडियो की मदद से सीखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि स्टैंडर्ड टूल बार के विकल्प को हाइड कैसे करते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
स्टैंडर्ड टूल बार को हाइड करने के लिए आप सभी अपने पॉइंटर को यहाँ पर लेकर आएँ। उसके बाद कस्टमाइज टूल बार पे क्लिक करें और जिस भी ऑप्शन को आप हाइड करना चाहते हैं यहाँ पे क्लिक करते जाएँ, सही के निशान को हटाते जाएँ, वह हटता जाएगा। अगर आप पीडीएफ को हाइड करना चाहते हैं जैसे दिखाया जा रहा है, यह ऑप्शन सारे हाइड हुए हैं। उसके बाद ओके पर क्लिक कर दें। अब देखें स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर वह सारे ऑप्शन जिसे आपने सही के निशान को हटाया था वह सारे हाइड हो गए। इस तरह से आप स्टैंडर्ड टूल बार के विकल्प को हाइड कर सकते हैं। अब आप सभी save, export as PDF, new, open जो ऑप्शन आपने स्टैंडर्ड टूल बार में से हटाए थे उन्हें वापस लाके दिखाएँ। अगर ऐसा करने में कोई समस्या हो तो आप वीडियो को देखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि स्टैंडर्ड टूल बार को शो कैसे करते हैं। इसके लिए आप अपने पॉइंटर को यहाँ पे लेकर आएँ, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद कस्टमाइज टूल बार पे क्लिक करें और जिस ऑप्शन को आप शो करना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करें। जैसे सेलेक्ट करेंगे वहाँ पे सही का निशान बनता जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। और फिर उसके बाद ओके पर क्लिक कर दें। तो इस तरह से आप स्टैंडर्ड टूल बार के विकल्पों को शो कर सकते हैं या कस्टमाइज कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद फाइल को सेव करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि सेव कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर सेव लिखे हुए विकल्प लेकर आएँ, यहाँ पर क्लिक करें। उसके बाद आप अपने लोकेशन को सेलेक्ट करें जहाँ पे आपको अपने फाइल को सेव करना है, जैसे कि डेस्कटॉप, डाउनलोड, डॉक्यूमेंट्स या और भी कहीं।
उसके बाद आप फ़ाइल नेम के अंदर अपने नाम को टाइप करें या जिस नाम से अपने डॉक्यूमेंट को सेव करना चाहते हैं वह टाइप करें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। सेव करने, टाइप करने के बाद सेव पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपका यह फाइल सेव हो जाएगा। इसे आप टाइटल बार में भी चेक कर सकते हैं कि आपका फाइल सेव हुआ है अथवा नहीं, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप फाइल को सेव कर सकते हैं। अब नया पेज लें और उस पर हाइपरलिंक की मदद से सेव किए गए पेज को लेके आए। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं कि स्टैंडर्ड टूल बार के न्यू विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को न्यू विकल्प पे लेकर आएँ और यहाँ पे क्लिक कर दें, जिससे कि नया डॉक्यूमेंट आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब इस पर आप हाइपरलिंक करके दिखाएँ। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर्स को स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर हाइपरलिंक लिखे हुए विकल्प पर क्लिक करें, एक बॉक्स आएगा। यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट विकल्प को सेलेक्ट करें। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करें येलो वाले बॉक्स पे, जो कि ओपन फाइल का लोकेशन है। यहाँ पे एक बॉक्स आ जाएगा। अब इस बॉक्स के अंदर आपको अपने उस फाइल को ढूंढना है जिसे लिंक देना चाहते हैं। उस फाइल को सेलेक्ट करने के बाद ओपन पर क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। और फिर आप अप्लाई पर क्लिक कर दें और उसके बाद क्लोज कर दें। जो सेलेक्ट वाला साइन है उसे अनसेलेक्ट करें और फिर अपने पॉइंटर को जो लिंक आया हुआ है उसके ऊपर रखें। उसके बाद आप कंट्रोल के बटन को दबा के लेफ्ट बटन को दबा दें, जिससे कि आपका यह फाइल ओपन हो जाएगा, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप न्यू फाइल लेकर हाइपरलिंक का उपयोग कर सकते हैं।
डॉक्यूमेंट एज ईमेल का अभ्यास करके दिखाएँ, लेकिन ध्यान रहे कि आपका डॉक्यूमेंट पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें, अब किसी फाइल को ओपन करके दिखाएँ। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि डॉक्यूमेंट एज ईमेल कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के यहाँ पे लेकर आए। यह डॉक्यूमेंट एज ईमेल का विकल्प है, इस पर क्लिक करें। एक बॉक्स ओपन होगा जो कि माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक का है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, डॉक्यूमेंट एज ईमेल करने के लिए आपके पास माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक का अकाउंट होना ज़रूरी है। आप यहाँ पे फाइल को अटैच कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जो भी डॉक्यूमेंट आपको भेजना है उसे अटैच कर लें। अटैच फाइल को सेलेक्ट करें, उसके बाद एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर या आपको पता है कि आपका जो फाइल है जिसे आप मेल करना चाहते हैं वह कहाँ पर सेव है। डेस्कटॉप पे है, डाउनलोड्स में है, डॉक्यूमेंट्स में है, जहाँ भी है। मान लीजिए आपका फाइल डेस्कटॉप पे है तो आप डेस्कटॉप विकल्प को सेलेक्ट करेंगे और वहाँ से अपने फाइल को सेलेक्ट करेंगे और फिर इंसर्ट पे क्लिक कर देंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद टू में आप ईमेल आईडी या नाम देंगे जिसको आपको सेंड करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। ईमेल आईडी टाइप करने के बाद आप इसे सेंड पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपका यह फाइल सेंड हो जाएगा, यानी कि जिसके पास आप भेजना चाहते हैं उसके पास यह फाइल चला जाएगा। अब आप अपने डॉक्यूमेंट को पीडीएफ फाइल में बदल कर दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि अपनी फाइल को स्टैंडर्ड टूल बार की मदद से पीडीएफ में कैसे बनाएंगे। इसके लिए स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर पीडीएफ विकल्प पे लेकर आएं, क्लिक करें, एक बॉक्स ओपन होगा। अब इस बॉक्स के अंदर आप अपने फाइल के लोकेशन को सेलेक्ट करें। आपको यह डॉक्यूमेंट डेस्कटॉप पर रखना है, इसलिए डेस्कटॉप को सेलेक्ट करेंगे।
और उसके बाद फाइल नेम के अंदर जिस नाम से आप अपने इस डॉक्यूमेंट को कन्वर्ट करना चाहते हैं पीडीएफ के अंदर, उस नाम को टाइप करें और सेव पर क्लिक कर दें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। आपका यह फाइल अब पीडीएफ के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। देखने के लिए मिनिमाइज करें और अपने डेस्कटॉप पे जाएँ और जिस नाम से अपनी इस फाइल को सेव किया है उसको ढूंढें और इसे ओपन करने के लिए अपने उस फाइल के ऊपर पॉइंटर को रखें और दो बार क्लिक कर दें, जिससे कि आपका यह फाइल ओपन हो जाएगा। उसके बाद अगर आप इसे इसके अंदर चेंज करना चाहते हैं तो आप अपने पॉइंटर को बीच में रखें पैराग्राफ या लाइन के पेज पर और कुछ भी टाइप करके देखें, वह सेलेक्ट नहीं होगा, वो चेंज नहीं होगा। तो इस तरह से आप पीडीएफ का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी अपने स्टैंडर्ड टूल बार लॉक करके दिखाएं। अगर स्टैंडर्ड टूल बार को लॉक करने में कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि स्टैंडर्ड टूल बार को लॉक कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के इस विकल्प पे यहाँ पे लेकर आएँ, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, और यहाँ पे क्लिक करें। उसके बाद आप लॉक टूल बार ऑप्शन को सेलेक्ट करें, जिससे कि आपका स्टैंडर्ड टूल बार लॉक हो जाएगा। यहाँ पे ध्यान दें कि आपका स्टैंडर्ड टूल बार का जो ऑप्शन है वहाँ पे सही का निशान है या नहीं है। अगर सही का निशान है तो आप उसे लॉक कर सकते हैं, अगर नहीं है तो वह अनलॉक हो जाएगा। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के इस विकल्प पे लेकर आए, उसके बाद लॉक टूल बार पोजीशन पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपका स्टैंडर्ड टूल बार अनलॉक हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसे आप पिक करके कहीं भी रख सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप स्टैंडर्ड टूल बार को अनलॉक कर सकते हैं। अब आप स्टैंडर्ड टूल बार को फॉर्मेटिंग टूल बार के नीचे करके दिखाएं और फॉर्मेटिंग टूल बार को किसी दूसरी जगह पर लेकर दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि स्टैंडर्ड टूल बार या फॉर्मेटिंग टूल बार की जगह को कैसे बदलते हैं। इसके लिए आप सभी जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, सबसे पहले आप स्टैंडर्ड टूल बार के यहाँ पे अपने पॉइंटर को लेकर आएँ। जैसे यहाँ पे लेकर आएँगे आपका पॉइंटर फोर एडिट एरो बन जाएगा और उसके बाद आप अपने स्टैंडर्ड टूल बार को सेलेक्ट करके कहीं भी रख सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, अपने स्टैंडर्ड टूल बार को फॉर्मेटिंग टूल बार के नीचे रख दिया। इस तरह से आप अपने स्टैंडर्ड टूल बार या फॉर्मेटिंग टूल बार के जगह को चेंज कर सकते हैं। अब आप स्पेलिंग एंड ग्रामर का अभ्यास करके दिखाएँ। इसके लिए आप दिखाई गई लाइन को टाइप करें। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि स्पेलिंग एंड ग्रामर विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को अंडरलाइन को हटा लें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, और फिर कुछ लाइन को टाइप करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, या आपके वर्ड जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, रॉन्ग वर्ड को टाइप किया जा रहा है। जो भी आप टेक्स्ट या वर्ड टाइप करेंगे, अगर उसके नीचे रेड कलर का आ रहा है, इसका मतलब वह गलत है, उसका स्पेलिंग गलत हो रहा है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, जो भी स्पेलिंग गलत होता है उसके नीचे रेड कलर का लाइन आ जाता है। अब उसे ठीक करने के लिए किसी एक वर्ड को सेलेक्ट कर लें और उसके बाद स्टैंडर्ड टूल बार के ए बी सी यानी स्पेलिंग एंड ग्रामर विकल्प पर सेलेक्ट करें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उससे रिलेटेड कुछ वर्ड्स आ जाएँगे, उनमें से जो भी आपको रखना है उसे सेलेक्ट कर लें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद चेंज विकल्प पर क्लिक कर दें। जैसे ही चेंज पर क्लिक करेंगे तो उसके अगले वर्ड को वह रेड कलर से हाईलाइट करेगा जो गलत होगा। फिर आप उसके लिए उससे रिलेटेड वर्ड को सेलेक्ट कर लेंगे और फिर चेंज पर क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद वह अगले वर्ड को शो करेगा जो गलत होगा। फिर उसके लिए उससे रिलेटेड कुछ वर्ड को शो करेगा, वहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे उससे और फिर उसको चेंज पर क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद अगले वर्ड को हाईलाइट करेगा जो गलत होगा। फिर ऐसे ही अगले वर्ड को वह हाईलाइट करेगा जो गलत होगा।
जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप स्पेलिंग एंड ग्रामर के द्वारा गलत टाइप किए हुए टेक्स्ट को सही कर सकते हैं। अब आप कॉपी, कट, पेस्ट का अभ्यास करके दिखाएँ। इसके लिए आपको कोई दो लाइन को सेलेक्ट करके दूसरी जगह पर लाकर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि स्टैंडर्ड टूल बार की मदद से कॉपी पेस्ट कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लें या लाइन को, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। और उसके बाद आप सभी अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर लेकर आएँ, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, और यहाँ पर कॉपी पे क्लिक कर दें। उसके बाद अपने पॉइंटर को वहाँ पे लाएँ जहाँ पे आप इसे पेस्ट करना चाहते हैं और फिर पेस्ट पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपका वह लाइन जिसे आपने सेलेक्ट किया है कॉपी और पेस्ट हो जाएगा। यानी कि उसी की तरह एक और लाइन या पैराग्राफ जिसे आपने सेलेक्ट किया है वह आ जाएगा। तो इस तरह से आप कॉपी पेस्ट का उपयोग कर सकते हैं। अब उसको अंडू की मदद से सही करके दिखाएँ। अब आप फिर से अपने पैराग्राफ को दो भागों में बांटें और फिर पहले वाले पैराग्राफ पर फॉन्ट कलर, राइटिंग को बदलकर दिखाएँ। और फिर आप फॉर्मेट पेंट ब्रश की मदद से दूसरे पैराग्राफ की फॉर्मेटिंग सेम करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि फॉर्मेट पेंट ब्रश का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को उस लाइन या पैराग्राफ पर रखें जिसे आपको फॉर्मेट पेंट ब्रश करना है। उसे सेलेक्ट कर लें, कुछ फॉर्मेटिंग कर लें, राइटिंग को चेंज कर लें।
उसके बाद फॉर्मेट पेंट ब्रश पर क्लिक करें और उसके बाद अब दूसरे पैराग्राफ या दूसरे लाइन को सेलेक्ट करें, जिसे आप पहले पैराग्राफ या पहले लाइन की तरह फॉर्मेट को रखना चाहते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। देखिए यह आपके पहले पैराग्राफ की तरह ऑटोमेटिक आ गया। तो इस तरह से आप फॉर्मेट पेंट ब्रश का उपयोग कर सकते हैं। अब आप डिक्रीज इंडेंट और इंक्रीज इंडेंट का अभ्यास करें। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि डिक्रीज इंडेंट और इंक्रीज इंडेंट का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, डिक्रीज और इंक्रीज इंडेंट का उपयोग करने के लिए आपको अपने लाइन या पैराग्राफ के फर्स्ट या वहाँ पे रखना होता है जहाँ से आप इंडेंट करना चाहते हैं। और फिर अगर इंक्रीज करना चाहते हैं तो यहाँ पे फॉर्मेटिंग टूल बार के अंदर इंक्रीज विकल्प पे लेकर आएँ और क्लिक करते जाएँ, जिससे कि देखें आपका वह लाइन पेज के आगे के तरफ यानी राइट साइड में आगे बढ़ता जाएगा। अगर कम करना है तो आप डिक्रीज इंडेंट पर क्लिक करें, जिससे वह कम होता जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप इंक्रीज और डिक्रीज का उपयोग कर सकते हैं। अगर आपको इसे आगे की तरफ बढ़ाना है तो आप इंक्रीज पर क्लिक करें, जिससे कि आपका यह टेक्स्ट जो है आगे की तरफ बढ़ता जाएगा। तो इस तरह से आप डिक्रीज और इंक्रीज इंडेंट का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब सीखते हैं स्टैंडर्ड टूल बार और फॉर्मेटिंग टूल बार को कस्टमाइज कैसे करते हैं। क्या आप बता सकते हैं स्टैंडर्ड टूल बार और फॉर्मेटिंग टूल बार को कैसे कस्टमाइज करते हैं? इसे कस्टमाइज करने के लिए आपको स्टैंडर्ड टूल बार या फॉर्मेटिंग टूल बार के राइट साइड में ड्रॉप डाउन बटन पर क्लिक करना होगा। वहाँ पर अलग-अलग ऑप्शन उपलब्ध होते हैं, जिसे आप अपनी इच्छा के अनुसार कस्टमाइज कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं इसे कैसे कस्टमाइज करते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि कस्टमाइज स्टैंडर्ड टूल बार या फॉर्मेटिंग टूल बार का उपयोग कैसे करते हैं या कस्टमाइज कैसे करते हैं।
कस्टमाइज विकल्प से आप चाहें जिस ऑप्शन को स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर शो कर सकते हैं या उसे हटा भी सकते हैं। इसके लिए आप सभी स्टैंडर्ड टूल बार के इस ऑप्शन पर अपने पॉइंटर को लेकर आएँ। उसके बाद आप कस्टमाइज टूल बार लिखे हुए विकल्प पर क्लिक करें। ऐसे एक ऐसे एक बॉक्स ओपन होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप इसे ड्रैग करके ऊपर नीचे ऐसे कर सकते हैं। यहाँ पे देख रहे होंगे कि कुछ टिक सही के निशान बने हुए हैं। इसका मतलब वह ऑप्शन स्टैंडर्ड टूल बार के शो हो रहे हैं। इनके सही के निशान को आपको हटाना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ से आप उस टूल बार के कुछ ऑप्शन को हटा सकते हैं, जैसे पिक्चर्स के अंदर पिक्चर हमने सेलेक्ट कर लिया और उसे हम ऐड कर रहे हैं। तो न्यू पे क्लिक करेंगे। आप टूल बार का नाम भी दे सकते हैं, नहीं देना है ओके कर दीजिए। उसके बाद ऐड पर क्लिक कर दीजिए, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद यहाँ से आप उसके कैटेगरी को देख सकते हैं। आप एडिट को सेलेक्ट कर लें। उसके बाद यहाँ से कमांड्स जो भी आप चाहते हैं उसे आप यहाँ से कांट एंडू को सेलेक्ट कर लें या कलर पैलेट्स को सेलेक्ट कर लें और उसे ऐड कर लें, या फिर कॉपी सेलेक्ट करें फिर ऐड करें। कॉपी हाइपरलिंक लोकेशन जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। Delete row, delete to end of line, ये सब ऑप्शन सेलेक्ट कर लें। ओके कर या क्लोज कर दे इस बॉक्स को। उसके बाद ओके कर दें। तो इस तरह से आप कुछ और विकल्पों को कस्टमाइज के द्वारा ऐड कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आपको फॉर्मेटिंग टूल बार के विकल्पों को कस्टमाइज करना है तो यहाँ पे क्लिक करें। उसके बाद जैसे कि आपको स्टैंडर्ड टूल बार में दिखाया गया वैसे ही यहाँ भी कुछ विकल्पों को हाइड करें, जैसे कि font name, font size, drag करके इसे नीचे करें, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है। आप इसे नीचे की तरफ ड्रैग कर सकते हैं।
उसके बाद आप फिर इसे ओके पर क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जिन जिन ऑप्शनों को हमने अनटिक किया वह सारे फॉर्मेटिंग टूल बार के अंदर से हट गए। अगर आपको इन्हें वापस लाना है तो फिर से हमें स्टैंडर्ड टूल बार या फॉर्मेटिंग टूल बार के कस्टमाइज ऑप्शन पे जाकर वहाँ से उन ऑप्शनों पे सही के निशान देना होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया था। इस तरह से आप अपने स्टैंडर्ड टूल बार और फॉर्मेटिंग टूल बार के विकल्पों को कस्टमाइज कर सकते हैं। क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है, अपने फाइल को क्लोज करें और अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आपने पिछली क्लास का रिवीजन किया और स्टैंडर्ड टूल बार और फॉर्मेटिंग टूल बार को कस्टमाइज करना सीखा।